नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, रशिया चाहता है कि भारत के साथ मिलकर वो अपने S five hundred air defence system को तैयार करे, जो कि एक बहुत ही बड़ा गेम चेंजर होगा हाइपरसोनिक मिसाइलों के खिलाफ। और हाल ही में जब आपको मालूम होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तो उस दौरान उनके सामने ये प्रस्ताव रखा गया था कि भाई दोनों देश इसको साथ में मिलकर ज्वाइंट वेंचर के माध्यम से बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि भारत ऑलरेडी एस फोर हंड्रेड खरीद चुका है, जिसकी अभी बाकी की जो बच्चे स्क्वाड्रन्स है वो आना बाकी है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों एस फाइव हंड्रेड जो है वो एक गेम चेंजर इसलिए माना जाता है, पहला तो ये है कि ये एस फोर हंड्रेड का एक उत्तराधिकारी है, यानी कि इसका सक्सेसर है। दूसरा क्या है कि इसमें खास तरीके की टेक्नोलॉजी लगाई गई है जो कि हाइपरसोनिक मिसाइलों को ट्रैक कर सकती है और उन्हें गिरा सकती है। एस फाइव हंड्रेड छह सौ किलोमीटर की दूरी तक किसी भी तरीके के जो यू ए वी हो, हाइपरसोनिक हो या फिर बैलिस्टिक मिसाइल हैं, इन सभी को रोकने के लिए तैयार किया गया। और रशिया कहता है कि ये एक साथ दस हाइपरसोनिक लक्ष्यों को ट्रैक कर सकता है और करीबन दो हज़ार किलोमीटर तक की ऊंचाई पर अंतरिक्ष की निचली परतों पर दुश्मनों की वस्तुओं का पता लगाने में सक्षम है। हालांकि एस फाइव हंड्रेड का जो प्राइम फोकस है वो है इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों को काउंटर करना। और दो हज़ार अठारह में रशिया ने एस फाइव हंड्रेड की ताकत का प्रदर्शन दुनिया के सामने किया था। अब ये बात अलग है कि भारत रशिया के इस प्रस्ताव पर हामी भरता है या नहीं, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन इतना तो है कि ये भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और साथ ही साथ एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि हमारे दुश्मन चाइना के पास हाइपरसोनिक मिसाइलें आ चुकी हैं, तो ऐसे में भारत की हाइपरसोनिक मिसाइलों का प्रोग्राम काफ़ी दूर है और एस फाइव हंड्रेड अगर हम शामिल कर लेते तो वाकई में यह हमारे लिए एक बहुत बड़ा हथियार रहेगा दुश्मन के खिलाफ अपनी रणनीति बनाने में। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम है जियोपॉलिटिक्स। एक तो ऑलरेडी रशिया पे सैंक्शन लगे, पेमेंट संबंधी मुद्दे अभी तक हमारे सुलझे नहीं है, तो इसके लिए कोई अल्टरनेट रास्ता अगर भारत ढूंढ सकता है तो शायद ये डील हो सकती है। और इस बारे में भारत की क्या राय है ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा। फिलहाल आपको क्या लगता है इस बारे में comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों दोस्तों एच एल को आखिरकार चौरासी Sukhoi S U thirty M K I fighter jets की पहली खेप को अपग्रेड करने की मंजूरी मिल चुकी है। अब रिपोर्ट्स बताती हैं कि इस महत्वपूर्ण मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम में भारत निर्मित एवियोनिक्स इस फाइटर जेट में लगाया जाएगा, रडार लगाया जाएगा, मिशन कंप्यूटर को इंटीग्रेट किया जाएगा और इस तरीके से स्वदेशी कंपोनेंट्स को इसमें इंटीग्रेट किया जाएगा, जिससे कि पर एयरक्राफ्ट की अपग्रेड लागत एक सौ तीस से एक सौ चालीस करोड़ रुपए हो सकती है। यहाँ पर अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये काफ़ी कॉस्टली हो रहा है, लेकिन कॉस्टली होना भी चाहिए दोस्तों, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हम एक विदेशी चीज़ पर स्वदेशीकरण का प्रयास कर रहे हैं और अठहत्तर परसेंट तक इसमें इंडियन मेड कंपोनेंट्स लगाए जाएंगे, इसीलिए ये मेक इन इंडिया पहल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण भी हो जाता है, जिससे इससे हम स्थानीय स्तर पर इसे अपग्रेड भी कर सकते हैं। कोई भी टेंशन होती है इसके लिए हमें रशिया के पास बार बार जाना नहीं होगा। हालांकि इस फाइटर जेट में जो सबसे ज़्यादा कॉस्ट आ रही है वो आ रही है उत्तम आईसा रडार को लेकर, क्योंकि इस रडार के लग जाने से इस फाइटर जेट की जो ट्रैकिंग और डिटेक्शन क्षमता जो है वो बढ़ जाएगी। इसके अलावा इसके पुराने एनालॉग कॉकपिट को बड़े टच स्क्रीन वाले अत्याधुनिक फुल डिजिटल ग्लास कॉकपिट से बदला जाएगा। तो बहुत चीज़ें हैं दोस्तों जिससे कि इस फाइटर जेट की सिचुएशनल अवेयरनेस बढ़ेगी, पायलटों को नया इंटरफेस मिलेगा और ये एक मॉडर्न कॉम्बैट एयरक्राफ्ट बन जाएगा और ये advance Sukhoi fighter jet Indian air force के लिए फोर्स मल्टीप्लायर का काम करेगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आप सब जानते हैं इंडियन एयरफोर्स की हालत इस वक्त अगर स्क्वाड्रन्स को लेकर देखी जाए तो खराब है, क्योंकि 42 स्क्वाड्रन्स हमें चाहिए और हमारे पास 32 है, यानी कि 32। और अगले साल तक रशियन विमान जो मिग 21 है उन्हें हटा दिया जाएगा, तो हमारी स्क्वाड्रन्स की संख्या घटकर 29 के आसपास हो जाएगी, यानी कि 2025 तक भारत के पास केवल 29 स्क्वाड्रन्स होगी। क्योंकि दोस्तों भारत को तेजस मार्क वन ए समय पर नहीं मिल पा रहा है। और आप सब पिछले कई दिनों से बात जान भी रहे हैं कि अमेरिका की तरफ से लगातार एफ फोर जीरो फोर इंजन की डिलीवरी लेट हो रही है, जिसकी वजह से हमारा प्रोग्राम जो है वो अटक गया है। तो आप देखिए दोस्तों फाइटर जेट इंजन कितना महत्वपूर्ण हो जाता है पूरे एयरक्राफ्ट के लिए। आप भले इसके एवियोनिक्स तैयार कर लो, कुछ भी तैयार कर लो, लेकिन इंजन जो है वो आप ये समझ सकते हैं कि इस फाइटर जेट का दिल होता है। 2021 में एचएएल और जनरल इलेक्ट्रिक के बीच एक अनुबंध हुआ था, जिसमें साफ तौर पर कहा गया था कि अमेरिका मार्च से 99 इंजन भारत को देगा, जिनका इस्तेमाल तिरासी L C A mark one A fighter jet के ऑर्डर को पूरा करने के लिए किया जाएगा। और इसी अनुबंध की शर्त के आधार पर एचएएल को लगा कि वो हर साल 16 फाइटर जेट डिलीवर कर सकता है। और एक चीज और मैं बताना चाहूंगा कि L C A mark one A fighter jet programme की एक नई बात और पता चली है, जिसमें कि इस बारे में जानकारी दी गई है कि मार्च के अंत तक एल ए 5033 श्रृंखला के विमान ने जो पहली उड़ान भरी थी उसमें दोस्तों नया F four zero four I N twenty engine नहीं था, इसमें दोस्तों बी इंजन लगाया गया था। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि बी इंजन क्या है। दरअसल ये जो कैटेगरी होती है बी इंजन की, वो रिजर्व यूनिट होती है। मतलब ये होता है कि इन इंजनों का इस्तेमाल पहले से किया जा चुका है, जो पहले जनरल इलेक्ट्रिक ने भारत को दिए होंगे। अब दोस्तों ये सारी टेंशनें जब से शुरू हो गई हैं कि अमेरिका लेट कर रहा है इन इंजनों को भेजने में, वो कह रहा है कि वैश्विक सप्लाई चेन प्रभावित हो चुकी है, पता नहीं क्या क्या कारण वो गिना रहा है, लेकिन असली कारण मैं अभी आपको बताऊंगा। लेकिन पहले इस टॉपिक पे वापस आते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये कहा जा रहा था कि एचएएल 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के समय इंडियन एयरफोर्स को पहला विमान देगा, क्योंकि इस फाइटर जेट के जितने भी इंटीग्रेटेड नए उपकरण हैं उन सब के परीक्षण सफलतापूर्वक पूरे हो चुके हैं। लेकिन अब कहा यही जा रहा है कि जब पहली उड़ान में आपने रिजर्व इंजन का इस्तेमाल किया तो वो एक बड़ी टेंशन तो दे ही रहा है, तो आपकी डिलीवरी टाइम पर नहीं हो पाएगी। और हो सकता है जो 15 अगस्त को विमान दिया जाएगा इंडियन एयरफोर्स को, वो भी बी कैटेगरी इंजन के साथ होगा। अब दोस्तों यहाँ पर अमेरिका भले ही मैंने कहा ना कि तरह तरीके के बहाने लगा रहा है कि हमारे यहाँ इलेक्शन भी हैं और सप्लाई चेन बाधित हुई है, यहाँ पर हकीकत तो दोस्तों ये है कि अमेरिका जानता है कि भारत रशिया के साथ अपने डिफेंस संबंधों को मजबूत करके रखा हुआ है। लाख कोशिशों के बावजूद भी वो भारत को रशिया से दूर नहीं कर पाया है। अब उसने भारत की सबसे कमजोर नब्ज पकड़ ली है और उसी को वो दबाना शुरू कर चुका है। देखिए हमारे पास पूरा फाइटर जेट आप देखिए रेडी हो चुका है, एवियोनिक्स टेस्ट हो चुके हैं और सब कुछ ऑलरेडी पूरा प्लान है, लेकिन इंजन ही नहीं मिल रहा।
लेट हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है। तो ऐसे में आप खुद लगाइए ना दोस्तों कि भारत को कितनी बड़ी टेंशन होगी। तो ये अमेरिका की एक बड़ी चाल भी है जिससे कि भारत को रशिया से दूर किया जाए और पूरी तरीके से भारत को अपने पर निर्भर बनाया जा सके। और ऐसे में फिर मैं कहूंगा इंजन पूरे फाइटर जेट की जान होती है। और हो सकता है कि शायद आपके विचार मेरे से अलग हो, लेकिन जहां तक मुझे लगता है वो यही है कि अमेरिका ये सब कुछ जानबूझ के कर रहा है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा तैयार किया गया 1200 किलोवाट का टर्बोशाफ्ट इंजन, जो कि हमेशा से एक उम्मीद भारत की बनी रहती है, अब इसे लेकर कहा जा रहा है कि इस इंजन को सर्टिफिकेशन 2026 तक मिल जाएगा और ये भारतीय हेलीकॉप्टर इंजन विकास में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर भी होगा। दरअसल इस इंजन का नाम है S T S C twelve hundred और इसका इस्तेमाल भविष्य के 3 से 6 टन की कैटेगरी के हल्के और मीडियम वेट वाले हेलीकॉप्टरों को पावर देने के लिए इस्तेमाल में लाया जाएगा। और ये स्वदेशी इंजन भारतीय हेलीकॉप्टर ऑपरेशन में क्रांति लाने और विदेशी आपूर्तिकर्ताओं पर निर्भरता को कम करने और आत्मनिर्भरता को बढ़ाने के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। S T S C twelve hundred का विकास लगातार आगे बढ़ रहा है, जिसके लिए एक सिंगल टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर इंजन बनाया गया है और वर्तमान में इसके कठोर परीक्षण चल रहे हैं। और इस परीक्षण से दोस्तों पॉजिटिव रिस्पांस भी मिला है। इंजन ने 100% की स्पीड प्राप्त की है और इसके मेन कंपोनेंट्स के लिए समुद्री स्तर के परीक्षणों को सफलतापूर्वक भी पूरा कर लिया गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। एमआरएफए को लेकर एक और बड़ी अपडेट सामने आई है। दरअसल भारतीय वायुसेना एमआरएफए के तहत 20 बिलियन डॉलर मूल्य के विदेशी ट्विन इंजन मल्टीपर्पज जेट के अधिग्रहण के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। यानी कि भारतीय वायुसेना पूरी तरीके से ये मन बना चुकी है कि उन्हें ट्विन इंजन कॉन्फ़िगरेशन वाले फाइटर जेट्स चाहिए। क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा कि भारत की पूरी तेजस फ्लीट, चाहे वो एम के वन है, एम के वन है या फिर दोस्तों A M C A mark one है, इन सबको अमेरिकी इंजनों पर निर्भर रहना पड़ रहा है। और आगे भविष्य में हमारे अमेरिका के साथ तनाव होते हैं तो ऑब्वियस सी बात है अमेरिका इंजनों की सप्लाई और उनके पुर्जों को रोक देगा। इससे हमारी पूरी फ्लीट जो है वो ग्राउंड हो जाएगी और साथ ही साथ भविष्य में इंडियन एयरफोर्स की ताकत आधी हो जाएगी। यही वजह है कि भारतीय वायुसेना अब ट्विन इंजन हैवी जेट्स पर फोकस कर रही है एमआरएफए के अंदर, और हो सकता है कि राफेल के चांसेस यहाँ पर ज्यादा है। ऐसे में अगर एमआरएफए टेंडर में मेड इन इंडिया वाला जो कॉन्सेप्ट है वो नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे में भारत 36 से 72 जेट्स को डायरेक्टली इंपोर्ट भी कर सकता है ताकि अपनी ताकत को और ज्यादा मजबूत किया जा सके। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। बीच में बड़ी खबरें आ रही थी कि पूर्वी मेदिनीपुर जिले के जनपुट में मिसाइल प्रक्षेपण केंद्र पर काम तेजी से चल रहा है, लेकिन दोस्तों अब डीआरडीओ की इस महत्वाकांक्षी परियोजना को स्थानीय विरोध का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ के जो स्थानीय लोग और मछुआरे हैं वो लगातार इसका विरोध कर रहे हैं, जिस वजह से दोस्तों यह पूरा प्रोजेक्ट रोक दिया गया है। आपको मैं बता दूं कि ओडिशा के चांदीपुर में जिस तरीके से इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है, उसी की तर्ज पर भारत जौनपुर में ये मिसाइल प्रक्षेपण केंद्र बना रहा है। लेकिन यहाँ पर जानबूझकर जो वहां की पॉलिटिकल पार्टी है उसके समर्थित लोगों ने इस पूरे प्रोजेक्ट को अधर में लटका दिया है। हालांकि यहाँ पर ममता बनर्जी की सरकार है, वो कहती है कि हमने तो पूरी तरीके से इस प्रोजेक्ट से दूरी बना रखी है, आप जो करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। लेकिन बात का एंगल तब पता चलता है कि जब उन्हीं की पार्टी के लोग उन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं ताकि वो जाकर के विरोध करें और इस पूरे प्रोजेक्ट को अटका दें।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, जो कि नारी शक्ति को लेकर आ रही है। बाधाओं को तोड़ना और चुनौतियों पर विजय पाना, इस कहावत को सच करके दिखाया है कैप्टन सुप्रीता सीटी ने, जिन्हें कि अब सियाचिन वॉरियर्स की श्रेणी में शामिल किया गया है। अपनी दृढ़ शक्ति और दृढ़ संकल्प के साथ वो अब दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में ऑपरेशनल डिप्लॉयमेंट के लिए तैयार हो चुकी हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, अपने डिफेंस को बढ़ाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिनिकॉय में नया एयरबेस बनाने और अगाती द्वीप पर मौजूद एयरफील्ड को मिलिट्री ऑपरेशन के लिए एयरबेस के रूप अपग्रेड करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और निकट भविष्य में यहाँ पे लड़ाकू जेट और विमान तैनात किए जाएंगे। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, Hyderabad based firm Radon system को एक बड़ी सफलता मिली है। दरअसल उनके द्वारा बनाए गए अचूक कैनिस्टर लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन ने हाई एल्टीट्यूड पर अपना सफल प्रदर्शन करके दिखाया और इसने लेह में 4500 मीटर की ऊंचाई पर अपने आप को साबित किया और ये परीक्षण पूरी तरीके से northern command of Indian army के सुपरविजन में चल रहा था। बता दें कि इस लॉइटरिंग म्यूनिशन का 50 मिनट का एंड्योरेंस टाइम है और ये 1.5 किलोग्राम का पेलोड ले जा सकता है और ये अभी तक का पहला लॉइटर म्यूनिशन है जो कि हाई एल्टीट्यूड में उड़ान भर रहा है, यानी कि 4600 मीटर तक ये जा सकता है और इसे सेमी ऑटोनॉमस और ऑटोनॉमस मोड में ऑपरेट किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल दुश्मनों के हाइड आउट्स, इसके अलावा इनके वाहनों, फ्यूल और एमुनेशन डंप्स को खत्म करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और साथ ही इसे स्वार्म मोड में भी ऑपरेट किया जा सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ, लॉकहीड मार्टिन के सीईओ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ आज बातचीत की है। बता दें कि लॉकहीड मार्टिन ने भारत को अपने सी एक सौ तीस जे एयरक्राफ्ट का लोकल प्रोडक्शन करने का ऑफर भी दिया है, जो कि भारत के मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम का हिस्सा है। फिलहाल ये तब तक के टॉप डिफेंस अपडेट। वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब है, आपको कोई सवाल है comment सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।